हर रिष्टा एक पंची की तरह होता है अगर आप उसे कसकर पकड़ लेते हैं तो वह मर जाता है अगर आप उसे धीला पकड़ते हैं तो वह उड़ जाता है लेकिन अगर आप उसे प्यार से पकड़ लेते हैं तो वह हमेशा आपके साथ रहता है किसी की मीठी बातों का ये मतलब नहीं होता कि आप उसके लिए खास हैं कभी कभी कभूतर को दाना खिलाने के लिए नहीं बलकि पकड़ने के लिए भी दाना डाला जाता है मुझे उन लोगों से कोई दिक्कत नहीं जो मुझे पसंद नहीं करते मुझे तो दिक्कत उन लोगों से है जो मुझे पसंद करने का दिखावा करते हैं जो नहीं मिला वह बहतर नहीं था जो है वह बहतर है और जो आगे मिलेगा वह बहतरीन होगा किसी का भला ना कर सको तो बुरा भी मत करो क्योंकि दुनिया कमजोर है लेकिन दुनिया बनाने वाला नहीं सो खामिया मुझ में सही मगर एक जिद भी है जिने भी अपना माना है उन्हें आज तक पराया नहीं किया किसी का बुरा करके खुश मत होना क्योंकि उपर वाला जब हिसाब करता है तो वह संभलने तो क्या रोने के लायक भी नहीं छोड़ता है जरूरी नहीं कि अच्छी बाते करने वाला हर इंसान अच्छा हो आज कल साजिश रचने वाले भी बहुत मीठा बोलते हैं किसी की बात बुरी लगे तो दो तरह से सोचो यदि व्यक्ति महत्वपूर्ण है तो बात को भूल जाओ और बात महत्वपूर्ण है तो व्यक्ति को भूल जाओ लोगों से रिष्टे निभा कर बस एक ही बात सीखी है किसी की हच से ज़्यादा फिक्र करोगे तो वह इंसान तुमें रद्धी के भाव समझने लगेगा किसी की आदत देखनी है तो उसे इज़्जद दो और किसी की फित्रत देखनी है तो उसे आजादी दो चाहने से हर चीज अपनी नहीं होती हर मुस्कुराहट खुशी नहीं होती अर्मान तो बहुत होते हैं मगर कभी वक्त तो कभी किस्मत अच्छी नहीं होती सुकून वहाँ नहीं है जहां धन मिले सुकून वहाँ है जहां मन मिले उनका साथ छोड़ देना उचित है जो आपकी होने का मूले ना जानते हो साथ देने वाले कभी हालात नहीं देखते और हालात देखने वाले कभी साथ नहीं देते हमेशा जूट बोलने वाला अगर कभी सच भी बोले तो भी कोई विश्वास नहीं करेगा जीवन की सबसे बड़ी गलती वही होती है जिस गलती से हम कुछ सीख नहीं पाते हैं रिष्टा उसी से रखो जो आपको खुशी से एहमियत दे किसी के पीछे पढ़कर खुद को बार बार जलील करवाना अच्छी बात नहीं इनसान तब तक सहन करता है जब तक सहन करने की शमता होती है उसके बाद वो ना तो रिष्टों को जरूरी समझता है और ना ही अपनों को घमंड किसी भी चीच का हो समय आने पर तूठी जाता है चाहे तनका हो या फिर धनका हो सके तो कभी किसी से जलो मत क्योंकि उपर वाला जिसे देता है उसे अपने खजाने में से देता है तुमसे छीन के नहीं देता जिन्दगी में कुछ गलत हो जाए तो घबराना मत क्योंकि दूद पटने से वही घबराते हैं जिने पनीर बनाना नहीं आता जिन्दिगी में काम्याब होना हो तो एक बात हमेशा याद रखना पाउं भले ही फिसल जाए पर जुबान को कभी फिसलने मत देना पंची अपने पाउं के कारण जाल में फस्ते हैं परन्तु मनुष्य अपनी जुबान के कारण